Hello everyone, very very good morning. कैसे हो आप सब? I hope आप लोग बहुत बहुत अच्छे होंगे और होली आप लोगों ने खूब एंजॉय किया होगा। तो मैं हूँ Priya और आप सभी का अपना यूट्यूब चैनल it's Priya में स्वागत है। और मैं कल रात में आई थी यहाँ, तो घर तो रहता है कबाड़ा हुआ, कहीं जाइए तो आठ दिन मैं रही थी वहाँ पर, आठ दिन नहीं दो दिन तो आने जाने में ही लग गया, छः दिन रही थी वहाँ पर। इतना ही में मेरा घर तो कबाड़ खाना जैसा हो गया। तो अब इसको तो ठीक ठाक करना है रहने के लायक। और यहाँ पर मैं सोची कि सबसे पहले मशीन लगा देती हूँ तो कपड़ा भी धुलते रहेगा और मेरा काम भी होते रहेगा। और कपड़ा में मेरा जो मैं गई थी उस दिन का एक दो कपड़ा था यहीं का निकाला हुआ, वो है धुलने के लिए। और हस्बैंड बीच में एक दिन के लिए आए थे तो वो एक दो चादर लेकर आए थे बस पर ओढ़ने और बिछाने के लिए, तो वो सब चादर था, वही मतलब आने जाने वाला कपड़ा ही है धोने के लिए, क्योंकि घर में थी ना तो घर में तो रोज़ का कपड़ा रोज़ ही धुलते जाता था, कहीं घूमने तो गई नहीं थी कि कपड़ा निकाल कर और रख लेती थी। घर था, मायके था, तो रोज़ जो कपड़ा पहनती थी वो रोज़ सबका धुल जाता था। तो वही थोड़ा बहुत कपड़ा था और आई थी तो मैं सोची कि बेडशीट धुल ही देती हूँ, क्योंकि मैं कहीं से आती हूँ तो बेडशीट मैं क्या सभी लोग निकाल ही देते हैं। वही बेडशीट आठ दिन से डला हुआ है और उसी पर सोने में अच्छा नहीं लगता है। वो तो रात में उसको झाड़ कर फिर से डाल दी थी कि चलो इसको सुबह हटा देंगे, तो रात में मैं नहीं हटाई थी। तो अभी मैं सोची कि बेडशीट और तकिया के कवर चेंज कर देती हूँ। और रात में मैं इस पर कान का निकाल कर रख दी थी, क्योंकि रात में मैं निकाल ही देती हूँ लगभग अधिकांश दिन कान वाला। तो वही मेरा एक बेड पर था और एक गिर गया था, मुझे मिल नहीं रहा था। तो मैं सोची कहाँ गया कहाँ गया, फिर लगा घर में ही होगा क्योंकि कोई आया नहीं है, केवल काम वाली आई है तो वो भी झाड़ू पोछा की है और बर्तन धोई और चली गई है। और मेरा कान वाला तो बेड पर था, अभी मैं बेड झाड़ रही हूँ तो फिर मुझे मिल गया, नीचे ही गिर गया था, बेडशीट झाड़ी थी तो। और मशीन में अभी जगह था तो मैं सोची कि रजाई भी रात में कोई हम लोग नहीं ओढ़े थे, तो सोची इसका कवर भी धुल देती हूँ और रजाई सुखा दूंगी और इसको रख दूंगी। बेकार में इधर पड़ा रहने से अच्छा है कि जितना काम हो सके निपटा लूँ तो अच्छा है। और मन नहीं कर रहा काम करने का क्योंकि थकावट हो गया है, तो क्या कर सकते हैं, लेकिन काम तो करना ही पड़ेगा। और फिर मयंक को नाश्ता करवा दी और रजाई भी छत पर मैं देकर आ गई कि सूख जाएगा तब तक। और सचमुच में फ्रेंड्स इतना थकावट लग रहा है, एक तो कल दिन भर का जर्नी और ऊपर से मेरा कल तबीयत भी बहुत ज़्यादा ख़राब हो गया था रास्ते में, इसीलिए तो मैं रास्ते में कोई ब्लॉग नहीं बनाई क्योंकि मेरा पेट बहुत तेज़ दर्द देने लगा था रास्ते में। फिर मैं दवाई लेकर खाई तब थोड़ा घर आते आते ठीक हुआ, तब घर आकर मैं थोड़ा सा ब्लॉग शूट की और रास्ते में कोई भी ब्लॉग मैं नहीं बना पाई दर्द के कारण, मैं रास्ते में ज़्यादा ब्लॉग नहीं कल शूट कर पाई थी।
तो इसीलिए
और अभी मशीन लगा दी, वो सब काम हो गया, मयंक का भी नाश्ता हो गया, रजाई भी छत पर देकर आ गई। तो मैं सोची कि ये सब जो बैग है उसको अनपैक कर देती हूँ। तो वही जो रोज़ का कपड़ा है हम लोग का पहनने वाला, वो दोनों बैग से निकाल लूँगी और बाकी का जो कपड़ा अभी यूज का नहीं है उसको मैं बैग में ही रहने दूँगी। और ये सब साड़ी भी धोना है जो होली के दिन पहनी हूँ और ससुराल पहन कर गई हूँ, वो सब दोनों साड़ी धोना है। लेकिन आज मैं नहीं धोऊंगी क्योंकि आज मेरा मन नहीं कर रहा है ज़्यादा काम करने का। लेकिन काम तो आज बहुत ज़्यादा है, क्या ही बताऊँ आप लोगों से कि कितना काम है। मेड तो क्या है, काम जितना रखती हूँ करने के लिए उतना कर कर वो चली गई, लेकिन एक्स्ट्रा काम थोड़ी कुछ करना होता है, बाकी तो हम हाउस वाइफ को ही करना होता है। तो अभी देखिए मेरा दोनों बैग से जितना कपड़ा निकालना था मैं निकाल ली और तब तक मशीन में सर्फ वाला कपड़ा भी धुल गया था, तो मैं उसका फिर पानी बाहर निकाल दी। अभी प्लेन पानी यानी सादा पानी डालकर उसको खंगाल दूंगी और ये सब बैग को मैं ले जाकर अलमीरा में रख देती हूँ। जो टीवी रूम में टीवी के नीचे अलमीरा है वहाँ पर ही मेरा सब बैग रहता है इस तरह से। तो वही बैग को ले जाकर रख दी। और यहाँ पर मेरा और मयंक का कपड़ा है, तो मयंक का कपड़ा मयंक के अलमीरा में सेट कर दूँगी और मैं अपना कपड़ा अपने अलमीरा में सेट कर दूँगी। और हस्बैंड का कपड़ा हस्बैंड रात में ही वो अपना अनपैक कर लिए थे बैग, क्योंकि वो देखे थे कि मेरी हालत ख़राब है, तो वो सोचे कि थोड़ा मैं मदद कर देता हूँ, तो वो अपना बैग से निकाल लिए थे अपना कपड़ा, धोने वाला मशीन में डाल दिए थे और जो नहीं धोने वाला था वो अलमीरा में वो सेट कर लिए थे रात में ही। तो इस तरह से हो गया ये सब काम। अब मैं आ गई किचन में और यहाँ पर मैं सुबह में दाल बनाई थी तो दाल ख़त्म हो गया था, तो न्यू पैकेट निकाल ली थी, तो अभी उसको डब्बा में डाल दूँगी। और फिर ये बर्तन जो धोकर गई है अभी मेड, उसको मैं सेट कर दूँगी स्टैंड में और गैस स्लैब साफ कर लूँगी। तो अगर आप लोगों को मेरा ब्लॉग पसंद आता है तो लाइक कर दीजिएगा और चैनल पर नए होंगे तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिएगा, क्योंकि आप लोगों का अपना channel YouTube channel it's Priya है, तो इसलिए लाइक और सब्सक्राइब तो बनता है, है ना। और फिर देखिए मेरा बर्तन भी सेट हो गया आप लोगों से बात करते करते। और यहाँ पर चाकू वगैरह ऊपर में था, सबको पोंछ पाछ के नीचे टोकरी में रख दिया आलू वाला में और अब गैस स्लैब साफ कर लूँगी।
और मैं आज बनाई थी मुनगा के सब्ज़ी, जिसको सहजन भी बोलते हैं। तो हम लोगों को अच्छा लगता है मुनगा की सब्ज़ी। तो वही फ्राई करते समय गैस पर मुझसे दो तीन गिर गया था तो मैं उसको हटाकर इधर सिंक के पास रख दी कि बाद में इसको कचरा में डाल दूँगी। और अभी गैस को अच्छे से साफ़ कर लूँगी। सुबह भी मैं साफ़ की थी क्योंकि आठ दिन से गंदा था तो उसी पर तो खाना बना नहीं सकती थी। रात में तो मैं कुछ भी नहीं बनाई थी तो झूठ क्या कहूँ, रात में मैं गैस स्लैब कुछ भी नहीं साफ़ की थी। और सुबह उठकर पहले गैस साफ़ की, फिर स्लैब साफ़ की, उसके बाद ही खाना बनाई। हस्बैंड खाकर ऑफ़िस चले गए, मैं और मयंक हूँ। और आज बड़ा लड़का भी वहाँ से अभी साढ़े आठ में चल दिया है, अब शाम तक वो भी आ ही जाएगा। तो देखिए आप लोगों से बात करते करते मेरा गैस साफ़ हो गया, अभी स्लैब भी साफ़ कर लूँगी जल्दी से। और आज इतना काम है कि क्या ही कहूँ आप लोगों से, अगर हो सकता तो आप लोग आ जाते मदद करने के लिए तो अच्छा होता, कोई और साथ में काम करता, दो दो तीन आदमी मिलकर होने से काम करने से आसान होता है ना। तो इसीलिए मैं बोल रही थी, बीच बीच में मैं मजाक भी कर लेती हूँ, क्या कहूँ, थोड़ा सा इंटरटेनमेंट भी ज़रूरी है लाइफ में, नहीं तो लाइफ बोरिंग हो जाता है। तो देखिए यहाँ पर मेरा स्लैब भी साफ़ हो गया और ये सब जो कचरा है मैं मुझसे गिर ही गया है थोड़ा सा ज़्यादा ही आज खाना बनाते समय, तो ये सबको अभी उठाकर और इसमें रख दूँगी कचरे वाले में। और फिर ये सब काम करते करते मेरा मशीन का कपड़ा धुल गया, तो अभी पाइप निकाल दी और एक बार और मैं इसको मशीन को घुमा दूँगी। और जब तक मशीन एक बार और चल रहा है तब तक मैं थोड़ा सा इधर सोफ़ा वगैरह पर से डस्टिंग कर लूँगी और इसका कवर वगैरह झाड़ दूँगी। देखती हूँ आज तो अब नहीं धो पाऊँगी इसका कवर वगैरह, अगर धोना होगा तो एक दो दिन में धोऊँगी। आज केवल सब पर से डस्ट झाड़ कर और अच्छे से सेट कर दूँगी यहाँ पर, क्योंकि कहीं ना कहीं रोज़ रहते हैं और रोज़ झाड़ते हैं तब भी थोड़ा बहुत डस्ट हो जाता है। और यहाँ तो आठ दिन से घर बंद था तो इसलिए थोड़ा सा ज़्यादा ही मेहनत लगता है आने के बाद। कहीं जाइए घूमने तो बड़ा ही अच्छा लगता है, लेकिन आने के बाद उतना ही मेहनत लगता है, जितना मस्ती करके आते हैं उतना मेहनत लगता है। और ये सब झूला पर, इन्वर्टर पर सभी जगह धूल ही धूल दिख रहा था। तो इस तरह से हम हाउस वाइफ तो नहीं रह सकते ना, हाउस वाइफ क्या कोई भी गंदगी में रहना पसंद नहीं करता है, तो सबको साफ़ सुथरा में ही चाहिए रहना है।
क्योंकि सबको अच्छा भी लगता है साफ़ सुथरा में रहना, तो इसीलिए मैं सब झूले वगैरह को साफ़ कर दे रही हूँ, क्योंकि मयंक भी बैठता है, हम लोग भी बैठते हैं तो हाथ इधर उधर चला जाता है तो धूल रहता है तो अच्छा नहीं लगता और हेल्थ के लिए भी हानिकारक होता है। और मैं फिर झूला के नीचे बैठकर साफ़ करूँगी तो मैं टेबल घसका रही थी और मयंक चटाई पर बैठकर अपना होमवर्क बना रहा। तो मैं मयंक से बोली कि थोड़ा सा तू आगे घसक जा, मुझे टेबल घिसकाना है क्योंकि इसके अंदर मैं आ नहीं रही झूले के नीचे। तो मयंक फिर बोला कि ठीक है। तो वही उसको भी आज मन नहीं लग रहा है, भाई भी नहीं है, स्कूल भी नहीं है, तो उसका जो सर दिए थे होली के पहले होमवर्क, वो बोला कि मम्मी मैं तब तक बना लेता हूँ। तो मैं बोली ठीक है। और यहाँ टेबल पर कुछ कुछ लगा हुआ था, तो मैं बोली मयंक थोड़ा सा पानी हाथ से ही ला कर दे दो बेसिंग से, ताकि इसका जो कुछ भी लगा हुआ है वो छूट जाएगा। तो वही वो ला रहा था, एक एक बूंद ला रहा था। मैं बोली एक बूंद क्या लाता है, तो दोबारा फिर ला कर दिया और बोला और ला कर दूँ। मैं बोली नहीं रहने दो, हो गया साफ, क्योंकि कुछ ना कुछ टेबल पर दूध वगैरह रख देने से चिपक जाता है, तो उसको अच्छे से साफ करना होता है। और फिर मैं बोली कि मयंक थोड़ा सा इधर घिसकाने दो टेबल का, तो बोली बोल रहा है मयंक कि मम्मी क्या कर रही हो, कभी आगे कभी पीछे मुझे घसकने के लिए बोल रही हो। मैं बोली तुम बेडरूम में जाकर पढ़ाई कर लो, तो बोला है नहीं मुझे टीवी देखना है। उसको टीवी भी देखना और पढ़ाई भी करना, ऐसा होता है क्या? लेकिन वो जब भी होमवर्क करेगा तो वो टीवी चला लेगा और होमवर्क भी करते रहेगा और टीवी भी देखते रहेगा। तो यहाँ देखिए टीवी में पता नहीं वो कौन सा सीरियल देख रहा है, अभी तो तारक मेहता नहीं आ रहा है, पता नहीं वो कौन सा देख रहा है। और मैं फिर यहाँ पर टीवी वगैरह भी साफ कर दी, तो लगता है ध्रुव तारा जो आता है सोनी सब पर, वही वो देख रहा है। मुझे उतना पता भी नहीं रहता है वो कौन कौन सा सब सोनी सब पर देखते रहता है। और यहाँ पर फिर आ गई डाइनिंग टेबल पर। यहाँ मुनगा मैं बताई ना कि सुबह में बनाई थी तो आधा मुनगा बच गया था, क्योंकि मयंक मुनगा खाता नहीं और हम लोग दो ही जने हैं, तो ज़्यादा ही हस्बैंड ले आए थे मुनगा, तो मैं उसमें से आधा बनाई आधा रख दी। तो सुबह में जल्दबाजी में डाइनिंग टेबल पर ही रख दी थी, तो अभी उसको फ्रिज पर रख दी। और मेरे डाइनिंग टेबल का हालत आप लोग देख सकते हैं कि कितना कचरा, अभी इसको ठीक करूँगी, नहीं तो मेरा मन ना एकदम बेचैन लगेगा ऐसे देखकर डाइनिंग टेबल का। डाइनिंग टेबल के तरह मेरा मन भी उलझा उलझा लगेगा। तो पहले मैं इसको ठीक कर लूँगी। तो हैंगर देखिए रस्सी में टांग दी, चाबी को उधर खिड़की में टांग दी, और ये जो थैला है इसमें मयंक का दवाई लेकर हम लोग गए थे, क्योंकि हम लोग कहीं भी जाते हैं तो उसका सारा दवाई, फीवर, पेट दर्द, सर्दी जुकाम, सब चीज़ का दवाई उसका लेकर ही जाते हैं, क्योंकि वो ज़्यादा ही बीमार होते रहता है तो अच्छा नहीं लगता, बीमार पड़ जाता है और दवाई नहीं रहता है। तो, तो हम लोग इसीलिए कहीं जाते हैं तो उसका इस तरह से थैले में सारा दवाई रख लेते हैं।
अरे हाँ, मैं अपना सिर दर्द का दवाई सब टेबल पर अच्छे से लगा दी हूँ और मयंक का जितना दवाई है वो एक साइड कर दी हूँ कि अभी इसको भी थैला में उठा कर ले जाकर और जहाँ उसका दवाई रहता है सब वहाँ पर सेट कर दूँगी। यही सब काम तो आने के बाद बहुत ज़्यादा हो जाता है। तो चलिए मैं फटाफट काम भी कर रही हूँ और यही एक बात है कि यूट्यूब पर आने से यही होता है कि काम भी करते रहती हूँ तो अच्छा लगता है। और पहले तो अकेले अकेले जैसा लगता था, लेकिन अब लगता है कि नहीं, हमारे फ्रेंड लोग साथ हैं, क्योंकि आप लोग जब ब्लॉग देखते हैं और लाइक आता है तो अच्छा लगता है कि हमारे जितने भी व्यूवर हैं वो हमें सपोर्ट कर रहे हैं, तो काम करने का और ब्लॉग बनाने का मन करता है और अच्छा भी लगता है। और यहाँ पर मैं बहुत थक गई थी तो मैं सोची कि अभी काम तो आधा भी नहीं हुआ, अभी इससे भी ज़्यादा काम है तो करना तो है ही। तो मैं सोची कि पहले अब चाय एक कप पिया जाए, क्योंकि बहुत ही थकावट हो रखा था शरीर में, अब कुछ भी करने का मन नहीं कर रहा था। शरीर जैसे कह रहा हो कि यार बहुत थक गए, अब नहीं, बस करो, लेकिन फिर भी काम तो करना ही है। तो मैं चाय गैस पर रख दी और इधर जो कपड़ा डाली थी सूखने के लिए मशीन में, वो एक तरफ सूख गया थोड़ा कपड़ा आधा, और फिर मैं उसको निकाल ली बाल्टी में, अभी छत पर दूंगी और छत पर मैं एक ही साथ सारा कपड़ा ले जाऊंगी, क्योंकि उतना ऊपर कौन बार बार चढ़े। तो अभी एक बार सुखा ली हूँ और एक बार अभी और सूखने के लिए मशीन में डाल दूंगी कपड़ा। तो यहाँ पर वही जितना कपड़ा सूखा था उसको बाल्टी में निकाल ली और बाकी जो इधर था कपड़ा बिना सूखे हुए उसको सूखने के लिए डाल दी। और फिर जब सारा कपड़ा निकल गया तो मुझे उसमें लाल लाल कुछ दिख रहा था, मैं सोची क्या है, तो फिर मैं उसको निकाल के देखी तो जो रजाई के कवर धोने के लिए दी थी उसी का रुई था। तो मैं वही सारा कपड़ा उधर सूखने के लिए डालने के बाद मैं सारा रुई उसमें से चुन चुन कर निकाल दी कि नहीं तो मशीन में फंस जाएगा तो मशीन ख़राब हो जाएगा। और ये दो तीन कपड़ा था जो मैं देखी नहीं थी और मयंक का खोला हुआ था तो फिर मैं भूल गई थी, तो अभी मशीन में डाल दी कि चलो कोई नहीं, बड़ा लड़का आएगा तो कल फिर मशीन चलाऊंगी तो उसमें धुल जाएगा। और फिर मेरा ये मशीन का काम तो सब हो ही गया, तो पाइप वगैरह अभी लग रख कर ढक्कन बंद कर दूंगी। और यहाँ पर मशीन थोड़ा मेरा ज़्यादा हिल रहा तो थोड़े देर मैं उसको पकड़ कर रखी, फिर वो सेट हो गया तो नहीं हिल रहा। और फिर मेरा चाय बन गया तो मैं चाय लेकर जा रही हूँ। आप लोग देख सकते हैं मैं कितना धीरे धीरे चाय लेकर जा रही हूँ, क्योंकि चाय जानते हैं कप में पूरा फुल कर दी हूँ और मुझे लग रहा था कि मैं तेज़ तेज़ जाऊँगी तो कहीं चाय गिर ना जाए, तो इसीलिए मैं इतना धीरे धीरे आ रही थी। और मुझे गर्मी लग रहा था तो मैं फैन भी ऑन कर ली। तो अभी मैं आराम से बैठकर चाय पी लेती हूँ और आगे का जो भी ब्लॉग बनाई हूँ वो नेक्स्ट पार्ट में आएगा, क्योंकि ब्लॉग लंबा हो रहा।